नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं mutual transfer के संब्द में कि HRMS पर आप किस तरीके से mutual transfer का application submit कर पाएंगे और दोस्तो mutual transfer से संब्दित कौन कौन सी बातें आपको याद में रखनी चाहिएं वो मैं आपको इस वीडियो के last पर बताऊंगा तो guys वीडियो को end तक जरूर देखना है साथ में मैं आपको एक bonus tip भी दूँगा तो वो bonus tip को भी आपको जरूर से देखना है और guys आप भी मुझे bonus दे सकते हैं चैनल को subscribe करेंगे तो चलिए guys देखते हैं कि आप HRMS पर किस तरीके से online mutual transfer का application submit कर पाएंगे और आपको कौन-कौन सी परेशा निया आ रही है और उतका क्या-क्या solution है उन सब के बारे में हम आज इस वीडियो में डिटेल से बात करेंगे नमस्कार दोस्तों मैं हूं रही और स्वागत आपका हमारी यूट्यूब चैनल जोर वल्टेक पर तो गाइस आपने भी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वो जो वैल वाला आइकन है उसको भी जरूर दबाईए तो गाइस सबसे पहने हम सीखेंगे कि आप HRMS पर mutual transfer application किस तरीके से submit करोगे उसकी क्या process है HRMS के दौरा ये कैसे कैसे होगा और इसके बाद में हम बात करेंगे कि आपको mutual transfer से सम्मदित कौन कौन सी बात है याद में रखनी चाहिए ठीक है दोस्तों तो चलिए एक पर laptop की screen पर तो गाइस सबसे पहले आपको HRMS पर login कर लेना है और login करने के बाद आपको इस IRHMS ESS वाले बटन पर जाना है मैं आपको highlight करके दिखा देता हूँ इस वाले option पर आपको जाना है जाने के बाद यहाँ पर एक option आएगा mutual transfer request का इस mutual transfer request पर आपको click करना है click करने के बाद कुछ इस तरीके का form आपके सामने खुलके आएगा यहाँ पर एक option है express interest oblique search prospect की mutual transfer इसके बारे में मैं आपको separate से एक वीडियो मनाऊँगा तो वो वाला वीडियो आप जरूर देखेगा कि आप mutual transfer किस तरीके से find कर सकते हो HRMS पर उसके बाद आता है यहाँ पर new application इस new application पर जाके हम अपना form फिल करेंगे ठीक है guys और आपने पहले कौन कौन से transfer लिए उन सब की जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी अब हम जाते है new application पर इस पर click किया click करने के बाद देखें यहाँ पर employee 1 की detail है और यहाँ पर employee 2 की detail है employee 1 का मतलब है कि आपकी detail और employee 2 का मतलब है कि जो भी आपका mutual partner है उसकी detail तो guys आपको यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि जो आप जिसके भी साथ mutual transfer ले रहे हो तो वो mutual transfer की सारी condition fulfill करता है otherwise आपका application reject हो सकता है तो guys आपको सबसे पहले यही ध्यान रखना है कि जिसके भी साथ आप mutual लगा रहे हो तो वो जो भी mutual की condition है वो सारी fulfill करें जिससे कि आपका application reject ना हो ठीक है तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी ID दिख जाएगी नाम दिख जाएगा यहाँ पे आपको अपना photo upload करना है और यहाँ पे आपको signature upload करना है यह दोनों आपको JPG format में अपलोड करना है और इसका size 2MB से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए उसके बाद हम नीचे आते हैं आपको date of birth मिल जाएगी आपकी qualification मिल जाएगी आपकी qualification को आप edit कर सकते हैं और दोस्तों यहाँ पे यह जो gray color का column आ रहा है इसको आप fill नहीं कर पाऊगे यह by default SRMS में जो आपका data भरा हुआ है उसी को उठाता है तो इस data में अगर कोई भी correction है तो आपको अपने daily color से जाके मिलना होगा और वहाँ से यह data को सही करवाना होगा उसके बाद हम नीचे आते हैं कहाँ पे आता है staff public ticket number तो दोस्तो कहीं जगे जैसे वर्सों बगरा में ticket number होता है staff का तो वो आप यहाँ पर fill कर सकते है otherwise आप इसको black भी रख सकते हैं यहाँ पर आपका zone रहेगा division रहेगा और आप किस जगे पर काम कर रहे हो रहेगा किस office में काम कर रहे हो तो कुछ department में कर रहे हो यह by default भरा हुआ आएगा अगर इसमें कुछ भी कम है तो DC से समपर करना है यहाँ पर आपका present education आ जाएगा present payable क्या है आपका basic क्या है वो आ जाएगा अब यहाँ पर एक option आठा है date of regular provision to the grade if promoted अगर आपका promotion हो गया है तो आपका जिस भी payable में promotion हुआ है उसका regular promotion कब हुआ है उसकी date आपको यहाँ पर डाल लिए जैसे मेरा promotion 10,8,2018 को हुआ तो मैं वो validate यहाँ पर डाल दोंगा यहाँ पर आपका initial appointment कब हुआ था आपकी वो आ जाएगा उसके बाद किस mode से आप भड़ती हुए थे वो आ जाएगा और initial में आप किस पद पर भड़ती हुए थे वो भी आपका यहाँ पर आ जाएगा initial grade पे क्या था आपका वो भी आ जाएगा दोस्तों यहाँ पर एक समस्या यह आती है कि आपका यह जो post of initial appointment है यह blank दिखा रहा होगा मेरा भी पहले blank दिखा रहा था तो बाद में मैंने इसे सही किया और वो किस तरीके से सही होगा यह मैं वीडियो के last में बता दूँगा इसके लिए आपको dealing class से संपर करना होगा और dealing class से बात करिएगा कि भाई मेरा जो initial appointment में जो initial resignation था उसको update कर दीजिए उसके बाद आपका date of confirmation होगा कि आपका जब शुरू में भरती होए तो आप confirm कभ होए अगर कई बारी क्या होता है कि जो compulsory training जिन में होती है तो उनमें confirmation होता है तो वो data आपको यहाँ पे डालनी होगी उसके बाद आपको यहाँ पे compelling region for the mutual transfer तो यहाँ पे आपको region निकला है कि आप mutual transfer क्यों चाह रहे है आपकी कौन सी समस्या है जिसके लिए आप mutual transfer चाह रहे है तो दोस्तों यह आपकी हर किसी की अलग-अलग समस्या हो सकती है आप क्यों चाह रहे है तो उसके लिए आप यहाँ पे आपको भड़ना है और यहाँ पे वैदर अविल्ड, IDT, IRT, IDMT, IRMT अर्लियर इफ यह इस गिप पार्टिकुलर यानि कि आपने इस से पहले कभी mutual transfer या inter-lainvert transfer या inter-division transfer जो भी कुछ transfer लिया है तो उसकी detail आपको यहाँ पर डालनी है यहाँ पे आपका address आजाएगा और यहाँ पे आपको अपने supervisor का नाम डालना है आपका supervisor कौन होगा जो भी आपका just in charge है वो आपका supervisor है तो आपको just आपके supervisor का नाम डालना है तो आपके सुपर्वाइजर के नाम यहाँ पे दिखने लग जाएंगी उसकी HRMS ID डेपार्टमेंट और टेजिक निशा है तो ध्यान रखना है कि सई ही सुपर्वाइजर आपको चूज करना है किसी गलत आदमी को यहाँ पे चूज नहीं कर देना है तो यहाँ पे जैसे मैंने सुपर्वाइजर को चूज कर लिया उसके बाद आपको उपर आना है और यहाँ पे आपको सेकिंड एमपलोई जिसके साथ आप म्यूचल ट्रांसपर ले रहे हैं उसकी HRMS ID आपको यहाँ पर डालनी है तो यहाँ पे एक याद रखने वाली बात है दोस्तो कि आपको दूसरे एमपलोई की ID कैपिटल लेटर में ही डालनी है ठीक है तो मैं यहाँ पे डाल दिता हूँ तो यहाँ जैसे मैंने किसी एमपलोई की ID डाल दी ठीक है तो मैंने यहाँ पे कैपिटल लेटर में डालनी है आपको small में नहीं डालनी है otherwise यह work नहीं करेगा तो उसकी detail आ जाएगी और दोस्तो second employee की detail में आप कोई भी परिवर्तन नहीं कर सकते हैं उसकी detail में परिवर्तन उसकी railway से ही होगा ठीक है उसकी unit या उसकी railway जहां भी यह काम करता है वहीं कि उसका change कर सकता है तो गाइस जब भी आप application भरो तो यह ध्यान में रखना है कि दोनों employee की detail एकदम correct है कोई भी दिक्कत उसमें नहीं होनी चाहिए अधरवाज आपका application reject हो सकता है उसके पाद आपको नीचे आना है और यहां पर यह जो and tick करूँ तो देखिए यह hide हो गया तो मैं यह आप टिक कर देता हूँ और उसके बाद आपको यहां पर जो भी रिमार्क लिखना है वो रिमार्क लिख सकते है कि आप में चट होगा और जब आप submit करेंगे तो आप confirmation के लिए आपके पास एक transition OTP आएगा आप उसे डालके अपना यह application submit कर देंगे तो गई यह तो ही कि आप mutual transfer कैसे submit करेंगे अब मानिजिए आपके किसी दूसरे partner ने application पहले submit कर दिया है तो आपको कहां दिखेगा तो आपको इस जगह पर दिखाई देगी और यहां पर किलिक करके वह आप यहां से application भर सकते हैं अब बात करते हम कि आपका जो इनिशियल डेजिगनेशन को कैसे करेक्ट करेगा तो आपको इनिशियल डेजिगनेशन था उसको भड़ दीजिए तो उसके लिए वह इसर में जाएगा और इसर एंट्री पे जाएगा यहां पे इनिशियल डेजिगनेशन का यहां तो आपको दिखने रहा है तो आपको इसे फिर से दुबारा से भरवाना है और इसे सम्मिट करवा के असेप्ट करवाना है तब जाके आपके आपका वहाँ पे इनिशियल डेजिगनेशन दिखने लग जाएगा तो जो भी डिलिंग कलरक है वो अगर कोई एंपोलोई की समस्या आती है इनिशियल डेजिगनेशन वाली तो उसको इसे दुबारा से फिल होगा तो दोस्तों ये तो था हमारा वीचल ट्रांसपर बंढ़ने का पूरा प्रोसेस अब हम बात करते हैं कि आपको कौन-कून सी बाते याद में रखनी चाहिए तो दोस्तों सबसे पहली बात तो यह है कि आपके जो भी रूल रेगूलेसर है वीचल ट्रांसपर से संब् वो सारे rule regulations fulfill होने चाहिए यानि कि वो सारी सर्थे आप complete करने चाहिए दोनों partner तब जाकर यह आपका mutual transfer accept होगा अब उस rule के regarding मैं आपको separate से एक video बना दूँगा कि कौन-कौन सी rule है जो आपको याद में रखने चाहिए और basically जो बाते हैं वो है कि कि मालने जिए designation सामान होना चाहिए category सामान होना चाहिए ठीक है यह थोड़ा initial designation में different में भी differ हो सकता है otherwise आपको same designation same pay scale same category इस चीजों का आपको पालन करना होगा दूसरी बात यह है कि जो भी detail आपके HRMS में देख रही है वो सारी detail आपकी एकदम updated होनी चाहिए कोई भी detail आपकी backdated नहीं रहनी चाहिए कि उसके बज़े से आपका HRMS का mutual transfer application reject हो जाए ठीक है तो जो भी detail आपकी वहाँ पे दिख रही है वो सारी updated होनी चाहिए तो funk बानने से पहले आपको उसे जहां से देख लेना है कि आपकी और आपके partner की detail दोनों एकदम सही है कहीं पे भी कोई भी गल उसे backtrack नहीं कर सकते विड्रा नहीं कर सकते तो जब भी आप mutual लगाएं तो सोच समझ कर ही लगाएं otherwise आपका promotion भी हो गया तो भी आपका mutual transfer cancel नहीं होगा और आपको mutual transfer लेना पड़ेगा ठीक है तो वहाँ पे आपका कोई भी excuse नहीं चलेगा जो mutual transfer है उसको सोच समझ कर ही HRMS ID डाल गे और mutual transfer की request submit कर देता है तो वो request सीधे आईगी आपके पास मैंने बताये था तो आपको ध्यान से रखना है कि आप किसी भी ऐसी request को accept ना करें कि कोई जिस partner के साथ आप mutually नहीं लगा रहे हो और उसकी तरफ से request आ गई है तो उसे आपको accept नहीं करना उसे आपको reject क कर देना है जिसके साथ आप mutual लगाना चाह रहे हो उसी की अगर request आती है तो उसे यहाँ accept करिएगा अधर वाईच आप उसे accept नहीं करना है reject कर देना है मालीजे कई बार गलती से वो अगर आपने कर दिया ठीक है किसी unknown person ने लगाया आपके पास request आई आपने उसे accept कर दिया तो वो मालीजे process हो गया तो आपके लिए एक तरीके से दिक्कत हो सकती है तो यह मेरी तरफ से एक bonus टिप दिए है आपको जो भी process करनी है वो सोच समझकरी करनी है आपको कहें भी कोई समस्या आती है तो आप मुझे comment करके बता सकते हैं मैं process करोगा कि आपको उसके उपर एक एक दम से genuine मिलेगा ठीक है 100% तो sure नहीं कह सकता लेकि 99% आपको content एक दम genuine मिलेगा I hope guys अब आप अपना mutual transfer आसानी से लगा सकते हैं जो भी आपको दिक्कत जा रही है उनका आप overcome कर सकते हैं अगर वीडियो पसंद आया हो तो जादर से ज़्यादा लोगों में share करें चैनल को नेक्स वीडियो में बहुत बहुत तन्यावाद